स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल एससे यूट्यूब वर्ड में आज हम करेंट अफेर सेक्षन में इंपॉर्टेंट डेज को देखने वाले हैं जो काफी सारे एक्जामिनेशन में पूछ जा रहे हैं भी जो रेल्वेक एक्जामिनेशन चल रही है उसमें लगभ हर सिफ्ट में एक सवाल देखने को मिल रहे हैं और ऐसे भी इंपॉर्टेंट है हर एक्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है चाहे आप एससे की तियारी कर रहे हो या बैंकिंग की तियारी कर रहे हो या अन्ने एक्जाम की तियारी कर रहे हैं अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दें लाइक करें और सेर जरूर करें ताकि यह वीडियो और सभी के पास पहुँच सकें आईए शुरू करते हैं तो पहला जो है ठीक है पहला जो डेट है वो है 25 दिसंबर 25 दिसंबर 25 दिसंबर को 20ว governance दिवस के रूप में मनाया जाता है 25िशंबर को क्यूं 20ว governance दिवस के रूप में मनाया जाता है इसके बारे में भी हम चर्चा करने वाले हैं तो 25 दिशंबर जो है इस 25 दिशंबर के दीन है ना अटल बिहारी वाजपई जी का जनम हुआ था जो अब इस दुनिया में नहीं रहें वो हमारे पूर्व प्रधान मंत्री हैं जिन्होंने देश का नाम काफी रोशन किया UN में उनकी भाषन की काफी चर्चा अभी तक होती है जो भाषन उन्होंने United Nation में भारत की तरब से दिया था तो 25 दिसंबर को आटल बिहारी वाजपाई जी का बड़े है बड़े था ठीक है तो उसी पर ये बिस्व गवर्नन दिवस उस दिन मनाया जाता है आगे चलते हैं राष्ट्रिय मत्दान दिवस राष्ट्रिय मत्दान दिवस 25 जनवरी को मनाया जाता है ठीक है समाजिक नयाई दिवस समाजिक नयाई दिवस 14 अप्रेल को मनाते हैं आगे है राष्ट्रिय एकता दिवस जहाँ जहाँ इंपोर्टेंट है वहाँ वहाँ मैं आपको बताता चलूँगा आगे है राष्ट्रिय एकता दिवस ठीक है राश्टी ये एकता दिवस हम लोग मनाते हैं 31 अक्टूबर को ठीक है 31 अक्टूबर जो है ये सरदार बल्ला भाई पटेल जी का जनम दीन है ये गवर्नेंस दिवस जो था ये अटल बिहारी वजपाई जी के था ठीक है अभी पेन ठीक से चल नहीं रहा है पर इतना ठीक है समझने के लिए राश्टी ये एकता दिवस जो है 31 अक्टूबर को सरदार पटेल मैं सिर्फ पटेल लिख दता हूँ अप लोग स्क्रीन सॉट रख ले या फिर लिख ले ठीक है ये सरदार पटेल जी का था पटेला नहीं नहीं सिर्फ पटेल आगे देखते हैं बिस्व ओजोन दिवस बिस्व ओजोन दिवस 16 सितंबर को मनाया जाता है ये जो 16 सितंबर है इस दिन पीम मोदी जी का जनम दिन है जो बरतमान में हमारे परधान मंत्री है ठीक है बिस्व ओजोन दिवस यह जो 16 सितंबर है यह मोदी जी का इस दिन जनम दिन है जो इस साल करेंट अफेर में भी काफी पुछा गया था आगे है बिस्व ओपर्यावरन दिवस बिस्व ओपर्यावरन दिवस हम लोग 5 जून को मनाते हैं जो examination point of view से यह काफी बार पुछा जा चुका है important है बिस्व ओपर्यावरन दिवस आगे चलते हैं आगे है पंचायती राज दिवस ठीक है पंचायती राज दिवस 24 अपरेल को मनाते हैं और यह जो 24 अपरेल जो है पंचायती राज दिवस यह बलवन्त राय महता कमीटी जो बनी थी देशाजात के बाद उस समय के हिसाब से इसको उस दिन मनाया जाता है आगे है बी सुपर्याटन दिवस हम लोग 27 सितंबर को मनाते हैं आगे चलते हैं आगे है अंतरास्ट्री ये गर्ल चाइल्ड दिवस ठीक है गर्ल चाइल्ड डे हम लोग 11 अक्टूबर को मनाते हैं ये इस वार रेलवे एक्जामिनेशन में ग्रूब डी की पेपर में आया हुआ क्वेस्चन है अंतरास्ट्री ये गर्ल चाइल्ड डे ये याद रखे विस्व खाद दिवस 16 अक्टूबर को मनाया जाता है ठीक है अक्टूबर में अभी लगवाग इसमें काफी सारे डेट्स जो है वो अक्टूबर महिना के हैं जैसे ये 11 अक्टूबर है ना अंतरास्ट्री ये गर्ल चाइल्ड डे उसके बाद 15 अक्टूबर हम लोग उपर पढ़ चुके हैं विस्व चात्र दिवस उसके बाद है यहाँ पे 16 अक्टूबर विस्व खात दिवस फिर राष्टिय एकता दिवस अभी हम लोग उपर पढ़ चुके हैं 31 अक्टूबर है तो आगे देखते हैं आगे है विस्व निमोनिया दिवस विस्व निमोनिया दिवस 12 अबंबर को मनाया जाता है और विस्व वण दिवस 1 दिवस 3 March को मनाया जाता है तो यह थे कुछ महत्वपूर्ण सवाल Important dates जो किसी भी examination में अक्सर पूछे जाते हैं ठीक है तो इन में से कुछ-कुछ जादा important है जो इस बार Railway की examination में भी आया है Governance Day मतदान दिवस पूछा गया है ठीक है एकता दिवस पूछा गया है और तो मुझे ज़्यादा भी पूछा हुआ सवाल इसमें ज़्यादा भी जनकारी नहीं है लेकिन ये जितने भी मैंने अभी लिखवा हैं ये सारे के सारे most important है ठीक है आगे देखते हैं और इस वार group D की examination में आया हुआ है विस वो खाद दी बस मैंने previous एर से भी सारे सवाल लिये हुए हैं जो जिसको मैंने इसमें रखा है आगे चलते हैं इतना ही था आज के लिए दोस्तों अगर आप इस वीडियो की PDF चाहते हैं कि ये जो important is की PDF मिल जा तो description में लिंक दिया हुआ है लिंक पे क्लिक करें और PDF को download कर लें वीडियो कैसी लगी कमेंट्स करके जरूर बताएं अगर वीडियो में कुछ खामी लगी हो तो वो बताएं कि हाँ वीडियो में ये चीज और पूरा करना चाहिए लाइक जरूर करें और सेयर जरूर करें वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद